आप सभी का सब्सक्राइब कर देखने वाले हैं इस एक वीडियो में आपको सभी टाइप के सब्सक्राइब कर देखने को मिल जाने वाले हैं वीडियो में आगे बढ़ने के पहले हम बात कर लेते हैं कि अपना एक रिव्यू भी बनाया था जो कि हमारी फुल मार्क्स की एक्जाम गुरू इसके अगर हम बात करें तो हमें सभी टाइप के सब्सक्राइब कर देखने को मिल जाते हैं यानि कि जितने डाइप के भी आते हैं सर्शान हो गाए बाकि जितने भी आते हैं उस अभी आपको इस एक बुक में देखने को मिल जाएंगे और वह भी सबसे लादा लेटेस से लेबस के अकॉर्डिंग होंगे जितने भी क्वे तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा वहां से आप इसको डिरेक्ट ली फजेस्स कर सकते हो तो अप सीधे हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमारे सामने एक फ्लो चार्ट आएगा यह आपके विजन के लिए आप पॉस करके इसको दे किसी में भी अगर आपको डाउट है आपको पहले पढ़ने की बहुत जाया जरूरत है सीधे आपन देखते हैं हमाय क्वेशन जैसे क्वेशन देखो कि अगर थोड़ा बहुत बूले हुए तो पूल आपको याद हो जागा अच्छा रिवीजन हो जाएगा बहुत अच्छ यह नौट पूछा गया है तो चेंजे इन अन्वायरमेंट यह भी हमारा सही करेक्टिरिस्टिक है दे नौट नीद फूड एंड वाट यह हमारा सही इस क्वेशन का आंसर होने वाला है यह नौट नीद फूड एंड वाला है यह तो नूट नमर टू है विच अव इस वाट वी कॉल टैश रैस्परेशन एक्स्क्रीशन फोटो सिंथेस नन उप दाबाव शिंपल सा मारा आंसर है चैप्टर में इसके बारे बहुत बात करिए इसका मारा आंसर होगा रैस्पिरेशन नमर फॉर है हमारा डैश इस प्रोसेस इन विच मेटाबोलिक वेस्ट एलिमिनेटेट फॉर्म एन और्गेनिसम यह भी है हमारा सिंपल सा बेसिक क्वेशन है इस चैप्टर से एक्सक्रीशन अब आप बोलोगे बॉक्स साइड में क्यों डाल दिया गया यह बॉक्स इसी क्वेशन से ठोड़ी इंफॉर्मिशन है हमारी एंसरी से तो अगर आपक देखतें को से सही होने वाला है ग्रीन प्लांट इंसम बैक्टीरिया एक्जामपल्स ऑफ ऑटोटोफ सही है है हेटोटोफ्सस इंटिर और इंडिया उन ओं अथ्युल्स यह थाई है लिए यह उस्जाह फैंपल अग्जामपल ऑफ हेत्रोफ्स यह एकदम सही प्या उन सु इसका हमारा आंसर होने वाला है इससे एक चार्ट भी देखें एक बॉक्स में डाला हुआ है तो आपको पूरी एक क्वेशन भी दिख जाएगी यह चीज़ भी आपकी क्लियर हो जाएगी वहाँ पर यहां पर मैंने एक क्वेशन से भी बीच से क्वेशन से आपके सामने आ सकते हैं तो यहां पर मैंने क्वेशन थोड़े पूरे इंफॉर्मिशन को रिलेटेड पूरा वहाँ पर डाल के बनाएं तो हमारा इसका आंसर होने वाला है स्टार्ज जो हमारी प्लांट्स होते हैं उनमें स्टार्ज के रूप में एनली स्टोर होती है सेम यह आप बॉक्स पढ़ सकते हो इसमें भी इसी से रिलेटेड इंफॉर्मिशन आपको देखने को मिल जाएगी क्वेशन नमबार एट है हमारा दा प्रोसेस ऑफ फोटो सेंथेसे एक्चुली क्वेशन नहीं है सीधा क्वेशन के बाद मैंने कुछ स्टेटमेंट्स यहां पर लिख दिया है यहां पे चीज़ा बता नहीं थिया आप बोलोगे यह सारे क्वेशन में में क्या MCQ तो देखने ही को नहीं मिले यह MCQ वीडियो कैसे होगी बेसिकली मेरा कोशन है कि आपको क्वेशन पता हो आपको आंसर पता हो तो किसी भी तरीके से पूछ लिया जाए किसी भी ऑप्शन के साथ पूछ लिया जाए आपसे वह वहां पर बन जाए वही मैंने को बात यहां पर हमारे पास तीन स्टेप आते जो कि आपको अच्छे से सुनना है सबसे पहले आता है हमारे जो क्लोरोफेल एब्सॉर्ब करते है पूरी लाइट अनरजी सेकेद्ट स्टेप आता है लाइट एनरजी केमिकल अनरजी पूछ उती है साथ-स्प्लेटिंग औव वाट does chloroplast contain chloroplast में क्या देखने को मिलता है आपको पर सामने यह पर options हजाएंगे chlorophyll यह फिस्टा चार पांच options होंगे चार options होंगे उनमें से आपको मार्क करना है chlorophyll important question है पूछा जा सकता हूं इसके बाद question number 10 dash a tiny pores present on the surface of the leaves through which gaseous exchange take place in the leaves अगर अपने ncrt पढ़िया तो बेसिक सा यह question है हमारे जो पोर से उसको मुलाते है स्टोमेटा question number 11 is the opening and closing of the stormyter pore is a function of the dash तो यह हमारा सिंपल सा answer है हमारे guard cells जब यह हमारे स्वेल होते हैं तो जो स्टोमेटार पोल हो जाता है जब श्रिंक होते हैं तब बंद हो जाता है और इसी में हमारा chloroplast है वो प्रेजेंट होता है अगला हमारा question है salivary amylase enzyme present in saliva breaks down starch into dash यह भी पूछा जा सकता है saliva में हमारा कौन सा enzyme होता है इस टाइप के बहुत सार अलग अलग तरीकी से पूछा जा सकता है आपको main answer पता होना चाहिए salivary amylase इसके बाद यह starch को break कर देता हमारे simple sugar में question number 13 है हमारा the food pipe that takes food from mouth to stomach is also called simple सा answer is isophagus इन सबके diagram आगे देखेंगे question number 14 है gastric glands present in the walls of stomach release dash dash and dash बहुत important question है कई बार पूछा जा सकता है अलग अलग तरीकों से पूछा जा सकता है तो सबसे पहले hcl उसके बाद हमारा pepsin और third हमारा mucus इन तीनों का क्या काम है यह आप हमें comment section में बताईएगा सारे questions comments का हम reply करते हैं तो बहुत अच्छा लगते जब आपके सही answer आते है जब आप बताते हो कि आपको यह video कैसी लगी तो comment section में बता दीजिएगा question number 15 है dash is the longest part of the elementary channel which is fitted into a compact space because of extensive coiling तो यह भी हमारा सिंपल सांसर है सबसे longest part है हमारी small intestine यह पढ़ सकते हैं यहां पर वैसे interesting question है यह मैं आपको बता देता हूं जो हमारे हर भी वोस होते हैं उनकी जो small intestine होती हो थोड़ी ज्यादा लंबी होती comparatively carnivores के बाकर information के लिए आप इस box को पढ़ सकते हो अगला हमारा question है the dash is the site of the complete digestion of carbohydrate proteins and fats यह भी हमारी same है हमारी small intestine यहां पर इन सब चीज़ों के complete digestion हो जाता है अगला question है by juices secreted by इस type के जो हमें questions है कि कौन सा enzyme release कर रहा है किसका क्या का में यह बहुत important है आगे बहुत सारे questions देखो गए तो इसकी importance बहुत ज्यादे आपने अच्छे से इनको नहीं देखा है तो एक बात च्छे सुनिएगा तो हमारा बहुत पहले विलाए करता था जो कि गलत नहीं अमेरिकन इंग्लिश में इसका इंडियन और बिटिश इंग्लिश में इसको विली बुलाते हैं मुझे परसनली विलाए जादा अच्छा लगता आप कमेंट में बता सकते हैं आप इसे क्या बलाते हो एक और बात इसका function भी जादा क्वेशन उससे नहीं देखने को मिलते हैं कि कुछ चीज़ें हमें पता होने चाहिए सबसे पहले जो होता है उसमें जो एनरजी होती है वो ज्यादा रिलीज होती है ज्यादा इनकंपेरिटिवली हमारे एनरोबिक रेस्परेशन के दूसरी चीज वह हमारे यह आता इसमें जो कि एथेनॉल प्लस कार्बन डिरॉकसाइड प्लस एनरजी रिलीस करता है इसके बाद हमाई मसल सैल होते हमाई जो बोडी होती है जब हम एक्सराइस कर ले तो यह तो वहाँ पर प्रेशन्स में ज्यादा नहीं मिल पासए ऐसे उक्सीजन की तो उसकेस में हमारे वास लेक्टिक एसेट किसाब एनजी प्रोडियूस होती है तो कई बार जो बोडी सोलने सोती हो इसी के गारण होती है और थार्ड प्रिजेंस ऑप ऑक्सीजन जो कि माईटो कॉंड्रिया में होता है कारबन डायोकसाइट प्लस एनजी इसको एक बाब पॉसकर कि आप देख स सकते हो इसके बाद question number 21 में भी कुछ statement है हमारे पास जो कि हमें पत्ता होना चाहिए जब रात के टाइम पर फोटो सिंथेसिस नहीं हो रहा है तो में काम जो प्लान कर रहा है वह सियो टू फोटो सिंथेसिस में यूज हो जाता है इसलिए दिन के टाइम पर मेंली वह ऑक्सि होते हैं इसका हमारा अंसर है यह भी एक इंपोर्टन टाम आता है जिसको आपको लगता है इसका function मुझे नहीं पता इसका मीनिंग मुझे नहीं पता तो comment में पूछ लीजिए आप NCRT देख लीजिए किसी भी जगहें पर देखिए लिकिन इसका अंसर जरूर देखिएगा 23 यानि कि हमें कोई बीचीज स्किप नहीं करना है अगला question है in human beings the respiratory pigment is dash which has a very high affinity for oxygen याद रखना है यह oxygen बहुत अच्छा carrier होता है इसको हम बुलाते है hemoglobin इसके बाद 24 डूरिंग वाइगोस फिजिकल एक्साइज लेक्टेक एसे इस फॉर्म फॉम ग्लुकोज इंसाइड मसल से बिकॉज वही अभी आपने बात करी देगए अपने चार्ट अच्छे से देखा होगा तो आपको पता होगा there is lack of oxygen अब हमें एक इमेज दो questions देखने वाले question दिया हुआ है जो कि सीधर statement से दो हमारे सामने यहां पर एक hidden question मैं आपसे पूछूँगा ventricles have thicker muscular walls than arteria एकड़म साही statement आपको याद रखना है ventricles की जो walls होती है वो ज्यादा muscular ज्यादा थिक होती है question 26 welts ensure that blood flow does not flow backwards दो स्टेटमेंट आपको अच्छे से याद रखना है इन दोनों स्टेटमेंट्स को question में आपसे यह है कि जो ventricles होती है वहां पर ज्यादा थिक मस्कुलर बॉल्स के होते यह आपको comment box में बताना है question 27 what prevents backflow of blood from inside of the heart during contraction यह ही हमारा एक पीछरा मेंने स्टेटमेंट देगा उसी में स्कान सा छपा हुआ था स्टेटमेंट्स के जो जब कॉंट्रेक्ट होता है हमारा ventricles तो उपर जाने से ब्लड को backflow होने से यह रोग देते है question 28 the type of circulatory system that mammals occurs in mammals in which the blood passes through the heart twice before completing full circuit of the body is called dash दो बार निकला तो याद रखेगा double circulation अगला question the force that blood exerts against the wall of vessel is called dash तो इसका हमारा answer है blood pressure जनले हम BP बुलाते है BP को हम नापते है स्पिक मैमनो मीटर से 120 by 80 इसकी हमारी measuring normal कही जाती है और इसको हम hypertension भी बुलाते है तो यह पूरा हमारे एक box में दिया हुआ था इस type of question आपके इस बेश में भी देखने को मिल सकते है question 30 dash are the vessels which carry blood away from the heart to various organs of the body तो जो अवे लेके जाते है उसको क्या बुलाते है साथ से हमारा question 31 है dash collect the blood from different body parts back to the heart एक है जो हार्ट से बाकी body parts में लेके जाया है जो कि oxygenated blood carry करता है दूसरा है जो de oxygenated blood वापे हार्ट तक लेके आता है तो सबसे पहला है आर्टरी दूसरा है वेंस इसको याद रखिएगा confused मत हुईएगा question 32 on reaching an organ or tissue the artery divides into smaller and smaller vessels the smallest vessels have walls which are one cell thick and are called बहुत important question dash capillary यहां पर हमारा पूरा टेक्स प्लेस होता है यह आगया हमारे पास डाइग्राम जो इसी चीज़ को शो कर रहा है यह हमारे हाट से निकला हमारा oxygenated blood अलग-अलग organs तक पहुचा वहाँ पर जो चाह चेंबर इसलिए होता है ताकि यह कभी भी blood mix ना हो oxygenated or deoxygenated कुछ animals के cases में यह भी देखने को मिलता है कि चाह चेंबर नहीं कम है तो वहाँ पर इसलिए होता है कि कई बाद लोग allow कर देता है कि थोड़ा बहुत oxygenated or deoxygenated blood है वो मिल भी जाए तो हमाई body को चलेगा लेक platelets की मदद से अगला question है हमारा पास the dash moves water and minerals obtained from soil तो अब यहां से plant का चालो हो रहा है और question में 35 इसी से related the dash transport products of photosynthesis from the leaves where they are synthesized to other parts of the plant तो एक यह जो water का हमारा पूरा सिस्टम है एक हमारा पूरा सिस्टम है तो इसका वाटर वाले का अंसर है xylem और दूसरा अले का है phloem अगला हमारा question है the loss of water in the form of vapor from the aerial parts of the plant is known as dash तो आमें देखने को मिला था हमारे जो हमारे पोस होते है ताइनी पोस स्टमेटा के जो पोस होते है उनसे बहुत साव वेपर की दूरूप में water निकलते है उसको आम बोलते transpiration 37 the transport of soluble product of photosynthesis is called dash and occurs in the part of vascular tissue known as phloem इसका हमारा answer translocation वाक्स आप पर सकते है 38 the biological process involved in the removal of these harmful metabolic waste from the body is called harmful जो वेस्ट होता उसको निकालने को हम बोलते है एक्सक्रीशन यह जो तर्म से easy term से जादा different में ही है अगला question है the filtration units of kidney are called ureter, urethra, neurons या और निफ्रोंस इसका हमारा answer है निफ्रोंस इसका भी डाइग्राम हम देखने वाले urine is produced in kidney, ureter, urethra, urinary bladder तो इसका हमारा answer है kidney एक और चीज़ आपको याद रखना है जो artificial process है अपने waste products को साफ करने का body से तो उसको हम बोलाते है dialysis basically क्या करते है blood से waste निकाल देते है जब body kidney जो होती है वो प्रोपर अपना function काम करना बंद कर देती है तो हम dialysis करने लगते है question 41 which of the following statement is are true about respiration to see the charge statement हम देख लेते है during inhalation ribs move inward and diaphragm is raised तो एकदम गलास statement है inhale जो हम कर रहे है तो diaphragm नीचे जाएगा ताकि जादा अंदा gap बन सके तो यह आप याद रखिएगा diaphragm raised का बोता है जो हम exhale करते है in the alveolar exchanges of gases takes place that is oxygen from alveolar air diffuses into blood and carbon dioxide from the blood into the alveolar air यह एकदम सही statement है third statement दिया हुआ है hemoglobin has a greater affinity for carbon dioxide than oxygen तो एकदम गलास statement है जो उसकी carbon dioxide जो carry करने की capacity वो एकदम कम होती है oxygen की जादा होती है इसलिए वो mainly oxygen करी कर पाता है फोर्थ दिया हुआ है alveolar increases surface area for exchange of gases यह भी हमने दिखा था है तो हमारे second और fourth वाला सही है हम मार्क करेंगा option number D both second and fourth है correct question number 42 हमारा assertion reason वाला question है assertion reason वाले question में आपको assertion दिया होगा reason दिया होगा आपको दोनों को check करना है सही है गलत अगर दोनों सही है और हम देख लेते हैं तो यहां पर रीजन इस तरीके का आता है कि हां यह सचाहिए तो इसका रीजन आता है कि हां उनका फंक्शन यह होता है इसलिए बहुत ज़्य इंपोर्टेंट है तो रीजन आश्यां नहीं गों और एक्स्वेनेशन भी सही होगा अब रीजन को देख लेते हैं वाइप प्रो इस प्रोटेंशन दिया हुआ है अब यह मने देखा था हमें वीडियो में रीजन दिया हुआ है वुद टेक्स नोर टाइम टॉट टाइम ड़त तो इंपर यह उनकी कहना इस ताइन बड़ी होती है तो इसका मांसा लेखेंगे असरेशन इस तू बट रीजन इस फॉल्स 44 असरेशन दिया हुआ है nutrition, respiration, transportation, excretion and growth are essential processes of life एक्डम स्चाट में हमने देखा था सही रीजन दिया हुआ है we cannot survive without these processes यह भी एक्डम सही statement और explanation भी सही कर रहा है तो हमारा बोथ A and R are two and R is the correct explanation of असरेशन अगला हमारा असरेशन दिया हुआ है multicellular organisms need spatial organs for exchange of gases between their body and environment अगला हम ब नहीं मिलता है उनमें special organs defined नहीं होते है देख लेते हैं इसका reason क्या दिया हुआ है reason दिया हुआ है they need more oxygen therefore they need special organs like lungs यह भी explain कर रहा है कि हमें क्यों जरुआ होती है special organs की इसका answer is both A and R are true and R is the correct explanation of a session अगला session दिया हुआ है alveoli is designed to maximize the exchange of gases एक्डम सही reason दिया हुआ है the walls of alveoli has extensive network of blood vessels which help in exchange of gases so reason बता रहा है कि वह exchange ज्यादा facilitate क्यों कर पाता है क्योंकि उसका network है बहुत ब्लोड vessels वहां पे होते है जिससे facilitation मिलता है यहां पी भी आम बोली नहीं है प्लांच यूजली एब्सेंशेल न्यूटियंट्स यह भी सही statement है लेकिन यहां पर बताया है नहीं जाला कि उधर पर जो और और से वो क्यों लेक करते हैं यहां पर दिया होना चाहिए कि मेंली उनका जो एक्सक्रीशन है वो ट्रांस्परेशन के थ्रू हो जाता है मेंली रूट्स के थ्रूट आ एक्सक्रीशन अपना कर देते हैं यहां पर एक्स्प्रेशन सही नहीं है तो हम बोलेंगे ए इस बोट ए एंड रा टू बट आर इस नोट दा करेक्ट इक्स्प्रेशन ऑफ अगला हमारा सेशन दिया हुआ है प्लांच एक्सक्रीशन वेस्ट प्रो मैंने सारे क्वेशन वहां के देखे कुछ हमें आगे जो डाइग्राम से उससे का क्लियर हो जाएं कुछ मैंने डाल दिया तो देख लेते हैं प्लांच यूज कंप्ली डिफरेंट प्रोसेस पर एक्सक्रीशन अस कंपेर्ट टो एनिमल्स विच विच्वान प्लांच फॉल यह एकडम साइज स्टेटमेंट है हमारे देखने को मिला था हमारे एंसी आटी में रास दिया हुआ एक्सक्रीट वेस्ट सब्सेंसे एक्टू तो तो यह तीनों स्टेटमेंट्स आहिए ऑप्शन अमारा वह गलत था अब हमारा सामने हमारा केस बेस्ट क्वेशन निकल के करता है इस टाइब के जो केसे से आहिए अपके एक्टिविटी से आसकते आया आपके चेप्टार से आसक्ते हैं आपको कुछ भी लाहन दी हुई है उसे रेलेटइट क्वैसंशन से पूछे गए घ्रिसको आताए फटाक से फटाक से पास करकर कर सकते हैं आपको जूली से तो इसमें क्या बताया गया है बेसिकली एक एक्टिविटी थी है हमारी इसमें सबसे पहले इन दोनों प्लांट को डार्क में रख दिया गया 72 आवर्स के लिए ताकि को भी फोटोसिंटेसिस ना हो उसके बाद उनको वहां से निकाला गया और इनको जार में पैक कर दिया गय यहां पर थोड़ा सा स्केम मुझे देखने को मिला बाई NCRT में potassium hydroxide लेखा है यहां पे लोने थोड़ा सा tricky बनाने के लिए क्यों अच लिए लेकिन हमें पता होना चाहिए यह बेसिक क्वेशन है यह चीज़े तो चेजिस करेंगे अपने क्वेशन में तो हमाई एक में केम होता है हमाई photosynthesis में दूसरा question हमारा दिया हुए the function of koh is to absorb dash तो basically क्या होता है हमारे एक के साथ koh लग दिया गया है तो वह पूरी वहां की carbon dioxide को absorb कर लेता है उसके बाद हमें देखने को मिलता है कि जहां की absorb की जाती है वहां पर photosynthesis नहीं होता है अगरा हमारा देखने को मिलता है जब iodine test हम करेंगे तो वहां पर blue black color सिर्फ और सिर्फ हमारा जो बी प्लांट ता उसमें देखने को मिलेगा ए में नहीं देखने को मिलेगा यह आपको पता ही हो गया ब्लू ब्लैक क्यों होता है नहीं पता तो comment में पूछ लेजिए गया which are the following steps can be followed for making the apparatus airtight तो इस apparatus को airtight क करने के लिए basically हम क्या करेंगे सबसे पैसे नीचे glass plate रख देंगे और second step लेंगे वहां पर हम जो वैसली होती है उसको लगा दिए पूरे नीचे साइड जार में ताकि वह airtight हो जाए यह कुछ questions थे जो हमारे case से पूछे जा सकते थे इससे बहुत सारे case बनाने जा सकते हैं आपको NCIT पर focus करना case based प्रिदार ध्यान देने के इससे जरूवत नहीं है अब हम सीधे कुछ images को देखेंगे वैसे science में जितनी भी images हमारे सामने आती सभी important है इस video में मैंने सिर्फ most important जो इस chapter से थी वो डाल दी है एक आदी होगी जो मैंने miss करी है सभी most important थी तो सबसे पहले ही है open and close sto metal pore मैंने आपको बात करेंगे तो पूरा याद हो जाएगा वाना दो तीन बात देखना भी इस लिए इनफ है इसके बाद human elementary kennel अप यह इस टाइप का डाइग्राम है आपने पूरा चैप्टा पड़ा प्रेंध ही होगा है इस तरीकों से ब्याद कर सकते हैं क्या क्या रिलीज होता है यहां पर क्या रिलीज होता है पूरे चैप्टर में हमने इसी चीज को पढ़ते हुए बात करी है तो जनरल इस अभी आप सेंपल पर भी देखोगे तो आपको ही बहुत जब इंपटर्टन इसे कुशन बहुत सारी आते हैं इसके बाद महां सामने आता है यही आपको पता होना चाहिए इनका क्या काम है यह जो डियोक्सिजिए ब्लड लेके जा रही है यह आप देख लीजेगा पूर इस डाइगाम को इस पर पढ़ लेंगे तो आपको पूरा बन जाएगा क्योंकि बाकि जित्ते भी टॉपिक से हमने पूर इस वीडियो में कवारी कर दी है अब हमाई सामने आता है एक्सक्रेटरी सिस्टम इन हुमन बीक्स इसको भी आपको एक बाद देख लेना है यह मैंने बोला था है निफ्रॉन का यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टन नहीं है लेकिन इन सब के बाद इंपॉर्टन तो आप जितने वीडियो में आप सभी को देखना है इसी के साथ यारी जो हमारी वीडियो है खतम होती है ओपोले आपको सारे चीज़ में अच्छे समझ में है यह कोई भी डाउन है तो आप कॉमेंट बॉक्स से पूज सकते हो अगर सब्सक्राइब कर सकते हो इसी के साथ साइनिंग आफ देव टेन गुरिया बाई बाई